नमस्कार दोस्तों, हेल्पफुल चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज का टॉपिक है कि शनि शनि 2023 में 17 जनवरी को कुंभ मकर राशि छोड़ के कुंभ राशि में गोचर कर रहा है। तो ये गोचर आपके लिए पॉजिटिव होगा या निगेटिव होगा वो आज की वीडियो में बताएँगे। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, चैनल के नीचे एक रेड बटन होगी उसको क्लिक कर दीजिए, उसके बगल में रिंग बेल होगी उसको प्रेस कर दिए ताकि नई वीडियो अपलोड होने पर नोटिफिकेशन के रूप में मिल जाए। समस्या हो मेल कर देगा nitin five four nine at the rate Gmail dot com पर, डिस्क्रिप्शन में मेल आईडी है। लोशो की क्लासेस स्टार्ट है, वैदिक के लाल किताब, टैरो, PALMISTRY, VASTU, मैच के प्रेडिक्शन क्लास स्टार्ट से नोट्स भी उपलब्ध है। हम चलते हैं टॉपिक की तरफ कि शनि का जो गोचर है 2023 में 17 जनवरी को, वो आपके लिए पॉजिटिव रहेगा या निगेटिव या कैसा जाएगा, मध्यम रहेगा, वो आज की वीडियो में बताएँगे। दोस्तों यहाँ पे आपको करना क्या है, अपनी लग्न कुंडली उठाइएगा, ठीक है, लग्न कुंडली उठाइएगा। यहाँ पे देखिए एक लग्न कुंडली बनी है, ये यहाँ पे मैंने मेष राशि स्टार्ट किया है और यहाँ से पहला जो यहाँ पे फर्स्ट नंबर लिखा है यही आपका लग्न होता है। इसमें एक से लेके बारह नंबर तक की कोई भी राशि नंबर लिखा हो सकता है, वही आपका लग्न होगा, ठीक है। और यहाँ पे मैंने ये देखा कि वर्तमान समय में अगर अभी शनि देखें तो जहाँ पे दस नंबर लिखा है तो मकर राशि में गोचर कर रहा है शनि, ठीक। फिर इसके बाद ग्यारह नंबर पे आएगा, जहाँ पे ग्यारह नंबर लिखा है कुंभ राशि में, ये कुंभ राशि पड़ती है, ग्यारहवां भाव होता है, ठीक है। तो अब इसको अगर यहाँ पे शनि 2023 में 17 जनवरी के यहाँ पे 11 नंबर वाले घर में आएगा, यानी कि कुंभ राशि में आएगा तो शनि में आएगा। अब ये आपको ये अच्छा रिजल्ट देगा या बुरा रिजल्ट देगा, आपको पता करना है, ठीक है। तो आपको पत, ये पता करने के लिए क्या करना होगा कि आप तो अपना लग्न देख लीजिएगा कौन सा आपका लग्न बनता है। फिर उसके बाद सेकंड पॉइंट पे आप देखिएगा कि चंद्रमा किस घर में बैठा हुआ है और चंद्रमा जिस घर में बैठा है उसके आगे कौन सा नंबर लिखा है। चंद्रमा जिस घर में बैठा होगा उसके आगे एक से लेके बारह नंबर तक के बीच में कोई भी नंबर लिखा हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे चंद्रमा छठे घर में लिखा है तो यहाँ पे छः नंबर है, तो चंद्रमा यहाँ पे छठे घर में बैठा है। तो अब आपको करना है कि चंद्रमा से शनि की दूरी ज्ञात करनी है। तो चंद्रमा से शनि की अगर हम दूरी ज्ञात करेंगे तो चंद्रमा को छठे घर से गिनते हुए शुरुआत करते हैं तो छठा पहला हो गया, सातवां दूसरा हो गया, आठवां तीसरा हो गया, नौवां चौथा, दसवां पांचवा और ग्यारहवां छठा। चंद्र से ग्यारहवें घर पे शनि की दूरी चंद्र से छठे दूनी में, षष्ठ भाव में। तो आप जानते हो कि छः आठ बारह जो होता है दुष्ट स्थान भाव पड़ता है, तो वो यहाँ पे दिक्कत करेगा। पहला पॉइंट ये याद कर लीजिएगा कि चंद्र से शनि की दूरी छठे स्थान पे पड़ रही है। दूसरा पॉइंट आप यहाँ पे देखिएगा, अब शनि से चंद्रमा की दूरी अगर हम गिनेंगे तो अष्टम भाव पे पड़ेगी, तो यहाँ पे दुष्ट स्थान पे भाव, तो छः और आठ भाव आ रहा है, यानी कि आपको शनि का जो ये गोचर है मेष लग्न वालों के लिए अच्छा नहीं होगा। इसी प्रकार मैंने आपको, आप लोग अपने कुंडलियों में देख लीजिएगा कि कहाँ से कितनी दूरी पड़ रही है दोनों तरफ से, अगर एक में खराब आ रहा है और एक में पॉजिटिव आ रहा है तो मध्यम जाएगा रिजल्ट। तो ठीक है, तो मैंने यहाँ पे लिखी कि शनि की जो दूरी होती है तीन सात दस होती है, ये शुभ होती है। और अगर यहाँ से अगर गिनती एक चार छः आठ बारह भाव आते हैं तो अशुभ आएंगे और मध्यम भाव आएंगे दो पाँच सात पे दूरी पे आती है। ठीक है, तो इस तरीके से आप लोग जान सकते हो कि शनि का गोचर आपको अच्छा जाएगा या बुरा रिजल्ट देगा। दूसरी बात, सेकंड टाइम में अब इसमें एक और देखते हैं कि उस समय वर्तमान समय में अगर आपकी शनि की महादशा चल रही है, शनि की महादशा चल रही है तो शनि की महादशा में जिसकी भी अंतर्दशा चले रही है तो उस ग्रह से शनि की दूरी भी नोट कर लीजिएगा। वो भी अगर इन्हीं भावों में से पड़ते तो उसी हिसाब से आपको अच्छा बुरा रिजल्ट मिलेगा, वरना न्यूट्रल चला जाएगा। तो इस तरीके से आप काउंट कर सकते हो कि शनि की गोचर 2023 में कैसा जाएगा। वो जो डेली प्रेडिक्शन में आपको देखते हो वीडियो में तो उस हिसाब से वो चीज़ें सटीक नहीं बैठती हैं। तो आप इस तरीके से ट्राई करके देखिएगा, आपको पता चल जाएगा। धन्यवाद दोस्तों, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, चैनल को सपोर्ट करें। समस्या हो तो मेल कर दीजिएगा nitin549@gmail.com पर, डिस्क्रिप्शन में मेल आईडी है। धन्यवाद दोस्तों, एल्बो चैनल को देखने के लिए please please subscribe the channel.